आलोक शर्मा जी पकड़ नहीं पाए यहां भी मोदी जी को, क्योंकि उन्होंने परिवारजन 140 करोड़ तो कह दिया था इसी 15 अगस्त को। 90-90 सेकंड सबके होंगे, अपनी समय सीमा का कृपया ध्यान रखिएगा।
देखिए, मुझे लगता है कि किस तरह से मुख्य मुद्दों से डाइवर्ट किया जाए उसका एक कुत्सित प्रयास है, इसके आगे कुछ नहीं। आज बृजभूषण शरण सिंह ने और अजय मिश्रा टेनी ने भी मैं भी परिवार लिख के अपने बायोप में चेंज कर लिया है। तो मोदी जी बताएं जरा कि क्या केवल और केवल वो जो परिवार की बात कर रहे हैं, आज हर एक घंटे में किसान आत्महत्या कर रहा है, उनके परिवारों की बात क्यों नहीं करता? बीजेपी का पूरा जो आज जमावड़ा उतरा है इस मैदान में, दो नौजवान हर घंटे आत्महत्या कर रहे हैं, उनके परिवारों की बात क्यों नहीं होती है? 20 रेप पर डे के आसपास हिंदुस्तान में हो रहे हैं, उनके परिवारों की बात क्यों नहीं करते हैं? 700 किसान दिल्ली के बॉर्डर पर अपनी जान छोड़कर चले गए यहाँ पर, उनके परिवारों की कोई बात नहीं करता। मणिपुर में सैकड़ों लोग मर गए एक साल के अंदर, हत्याएं हो गई, उनके परिवारों की कोई बात नहीं करता। लेकिन दिक्कत यह है कि राजनाथ जी हों, विजय गोयल हों, अजीत पवार हों, जय शाह हो, वसुंधरा राजे हों, शिवसेना हो, अकाली हो, उनका किसी का परिवारवाद नहीं दिखता। मोदी जी की ये हमेशा से एक टैक्टिक्स रही है कि किस तरह से अपने मुख्य मुद्दों से भटकाया जाए। मोदी जी के तो मेहुल भाई भी हैं, तो क्या वो भी परिवार में हैं? नीरव मोदी, ललित मोदी, क्या चिन्मयानंद भी मोदी जी के परिवार में हैं? क्या कुलदीप सेंगर भी हैं? राम दुलार गौड़ भी उन्हीं के परिवार में हैं। आईआईटी बीएचयू के गुनाहगार सुना है, उन्होंने भी अपना बायोप चेंज कर लिया, मैं अभी वो ढूंढ ही रहा था। अरे भाई, लगता है कि किस तरह से मुद्दों को भटकाया जाए। आज बृजभूषण शरण सिंह मोदी जी के परिवार में हैं और अजय मिश्रा टेनी भी हैं, तो आप देखिए किस तरह से तमाम मुद्दों को भटकाने का काम ये सरकार कर रही है, इसके आगे कुछ नहीं।
ठीक है, अगली बार अपने सवाल में पूछूंगा कि ये जो आंकड़े आपने कोट किए हैं किस रिपोर्ट के आधार पर किए हैं, लेकिन शहजाद पूनावाला जी आपका जवाब, आप अटकाने भटकाने और लटकाने में लगे हैं, बताइए।
देखिए, ऐसा है, लालू जी के परिवार में तेजस्वी और तेज प्रताप है, मुलायम जी के परिवार में अखिलेश है, शरद जी के परिवार में सुप्रिया है, सोनिया जी के परिवार में राहुल और प्रियंका है। हमारे परिवार में देश के बेटा बेटी है। मोदी जी का कोई व्यक्तिगत परिवार नहीं है, उनके लिए 140 करोड़ लोग ही उनका परिवार है। 12 करोड़ किसान जिनको किसान सम्मान निधि मिलती है वो हमारा परिवार है। 11 करोड़ लोग जिनके घर में नलका बैठा है वो हमारा परिवार। 13 करोड़ लोग जिनके घर में शौचालय आया वो हमारा परिवार। 80 करोड़ लोग जिनको मुफ्त राशन मिला वो हमारा परिवार। जिस प्रकार से हमने 25 करोड़ लोगों को गरीबी से निकाला वो हमारा परिवार। ये हमारा परिवार है। परंतु मैं आपसे कहना चाहता हूँ, मेरा भी कोई परिवार नहीं है। हम लोग देश को अपना परिवार मानते हैं, ये परिवार को अपना देश मानते हैं। आलोक जी की अधिकृत पार्टी का बयान है, India is Indira, Indira is India. और आज मोदी जी क्योंकि इन परिवारवादियों के लूट झूठ और गाली के छूट को एक के बाद एक ध्वस्त करते जा रहे हैं। तो ये मोदी जी को कभी माँ बहन पर गालियां देते हैं, उनके समाज पर गालियां देते हैं, ओबीसी समाज को गाली देते हैं, संवैधानिक संस्थाओं को गाली देते हैं, उनके पूज्य पिताजी पूज्य माताजी जो राजनीति में नहीं है उनको गालियां देते हैं, उनको भस्मासुर कहते हैं, उनको कब्र खुदेगी कहते हैं, उनको हिटलर की मौत मारेंगे ये तक कहते हैं। अब आप सोचिए, ओबीसी गाली देने के लिए राहुल जी को कन्विक्ट भी किया गया। मैं सिर्फ एक चीज पूछना चाहता हूं, क्या आपके परिवार में शाहजहां हैं? क्योंकि आप हाथरस पर जरूर बोले मेरे भाई आलोक, परंतु शाहजहां जिसने अनुसूचित जाति जनजाति की महिलाओं का बलात्कार किया, जैसे उस समय में मुगलई मानसिकता के लोग हिंदू महिलाओं को हरम में रखते थे वैसे इसने किया और विक्ट्री साइन दिखाया, परंतु प्रियंका वाड्रा ने एक शब्द नहीं बोला। आपके परिवार में शाहजहां और मेरे परिवार में वो 80 करोड़ लोग जिनको राशन मिलता है।
ठीक है आलोक जी जवाब दीजिए, शेख शाहजहां पर आपकी पार्टी का क्या स्टैंड है? और प्रियंका जी ने आज तक क्यों नहीं कहा बेटी हूं लड़ सकती हूं, शेख शाहजहां के मामले में संदेश खाली भी जाऊंगी?
देखिए देखिए मुझे लगता है हाथरस पे तो मोदी जी ने भी कहा होगा और अमित शाह जी ने भी, दोनों ने कहा होगा। और चिन्मयानंद पे और कठुआ पे और उन्नाव पे और कानपुर में स्मृति ईरानी जी ने भी जरूर कहा होगा। हमारे यहाँ से अधीर रंजन चौधरी जो वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष हैं, बीजेपी के लीडर से पहले संदेश खाली गए और उनको वहाँ पर पुलिस ने रोका। हमने सबसे पहले ममता जी की सरकार के ऊपर अगर सवाल उठाए तो बीजेपी से भी पहले हमने सवाल उठाए। शाहजहां को जेल में डालो और उसको तुरंत फांसी पर लटकाओ, हमारी ये मांग है ऑफिशियली। लेकिन ये मोदी जी और मोदी जी के तमाम प्रवक्ता विक्टिम कार्ड जो खेलने लगते हैं, दस साल के बाद भी विक्टिम कार्ड पर ये आधारित हैं पूरी तरह से कि भाई विक्टिम कार्ड खेलकर ही आप लोग वोट लेंगे, ये दुर्भाग्यपूर्ण है। और जो जहां तक आपने आंकड़ों की बात की थी, एनसीआरबी के आंकड़े 2022 के जो हैं उनको आप उठा लीजिए दीपक जी, उसमें तमाम जो चीज़ें हैं पॉइंट फॉर्म में इधर उधर हो सकती हैं, मैंने वहीं से आंकड़े आपको प्रस्तुत किए हैं। क्या वो परिवार नहीं है? क्या वो तमाम लोग परिवार नहीं है जिनके साथ मॉब लिंचिंग हुई? क्या एक शब्द कभी मोदी जी बोलते हैं? क्या मणिपुर में इतनी दुर्दांत घटनाएं हुई, क्या वो परिवार नहीं था? अगर किसी से भी कहीं पर भी कोई गलती हो रही है तो क्या देश के प्रधानमंत्री का फर्ज नहीं बनता है कि शांति की अपील करें? किस तरह से हेट स्पीचेस देश के अंदर बढ़ी हैं, क्या वो पूरे देश ने नहीं देखा है? लेकिन दुर्भाग्य है कि केवल और केवल इस तरह की चीज़ों को यूज़ करके, मीडिया में फ्लोट करके और केवल सिंपैथी गेन करना। मोदी जी ने झूठ बोला, क्या उनका परिवार नहीं है क्या? क्या उनका निजी परिवार क्यों नहीं है भाई? क्या उनके भाई नहीं हैं? क्या उनकी पत्नी नहीं है? क्या उनकी माताजी नहीं थी? क्या उनकी पिताजी नहीं थे?
ठीक है, ठीक है,
अरे भाई परिवार था तभी ना उनका जन्म हुआ होगा। तो ये झूठ बोल के मेरा कोई निजी परिवार नहीं, क्या पत्नी नहीं है उनकी? क्या वो निजी परिवार में नहीं है?
ठीक है, आलोक शर्मा जी जवाब ले लेते हैं।
क्या तलाक हो गया है? मैं व्यक्तिगत मैं व्यक्तिगत कभी जाना नहीं चाहता हूं, लेकिन देश का प्रधानमंत्री झूठ बोले वो अच्छा नहीं लगता है।
दीपक, दीपक कितना और समय? हाँ दीपक जी, क्योंकि उन्होंने कहा कि अधीर रंजन चौधरी ने स्टैंड लिया था संदेश खाली पर, मैं आपको सुनाना चाहता हूं कुछ।
रंजन चौधरी ने जंगल राज बोला। संदेश खली मसले पर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी का क्या कहना है?
देखिए, किसानों के बारे में तो हमको
खली जहां महिलाओं के साथ अत्याचार हुआ।
देखो, वहां पर हमेशा ये चलते रहता है।
अधीर रंजन चौधरी से ऊपर है।
अच्छा अच्छा Shahzad Shahzad ji, request request, किसी भी दूसरे channel का इंटरव्यू किसी आप, आप समझते नहीं है प्लीज।
Please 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 मेरा समय, प्लीज मेरा समय, don't disturb, please मेरा समय, प्लीज मेरा समय, don't disturb, don't disturb मेरा समय प्लीज।
आपका मैंने Shahzad ji, Shahzad ji, Shahzad ji, इतना चिल्लाने की भी जरूरत नहीं है, मैंने आपका समय रोका हुआ है।
हाँ
और दूसरा सुनिए, आप टेलीविजन समझते हैं, किसी दूसरे चैनल का बयान किसी दूसरे चैनल पर न दिखाएं तो मेहरबानी होगी। आप
ठीक है, मेरा समय सुरक्षित रखा जाए। मैं आपको इसलिए दिखा रहा था क्योंकि वरना कहा जाता कि मैं झूठ बोल रहा हूं। यह उनका अधिकृत बयान, मेरी पार्टी ने इसको अधिकृत रूप से उठाया। प्रधानमंत्री ने भी इसका जिक्र किया था कि खड़गे जी ने एक दूसरे चैनल के उस मंच पर कहा कि अधीर रंजन चौधरी कहते रहे जो कहना है उनको, परंतु हम लोग इस घटना को ज्यादा तवज्जो नहीं देते, ऐसी घटनाएं होती रहती है। मतलब हिंदू महिलाओं का बलात्कार यह होता रहता है, यह खड़गे जी का बयान। अब खड़गे जी तो नंबर वन है ना टेक्निकली पार्टी में, तो बता दीजिए आलोक शर्मा जी, खड़गे जी सही या अधीर रंजन चौधरी सही?
दीपक जी मैं उत्तर दूं?
Please don't disturb. दूसरी बात, दुमका में जो झारखंड में सात आदमियों ने मिलकर एक विदेशी महिला का बलात्कार किया, उस पर प्रियंका वाड्रा कब जाएंगी, कहां जाएंगी, उसके बारे में बता दीजिए। तीसरा, यह है घटना बेंगलुरु की, कर्नाटका की, एक आदिवासी महिला को अपना अधिकार मांगने के लिए निर्वस्त्र किया गया, क्या प्रियंका वाड्रा वहां पर गई? और चौथी बात, ये मॉब लिंचिंग की बात करते हैं, अच्छा तो बता दीजिए, जब सिख नरसंहार किया गया तो आपने तो सज्जन कुमार, जगदीश टाइटलर को अपने परिवार का हिस्सा बनाया, आपने तो कमलनाथ को कमलनाथ को आपका परिवार का हिस्सा बनाया। बोल दीजिए आलोक शर्मा जी, कमलनाथ पर क्या स्टैंड है? क्या वो सिख दंगों के हत्यारे हैं या नहीं है? जरा एक बार बोलिए।
जवाब आलोक जी, जवाब तुरंत, इंतजार मत करिए।
दीपक जी मैं उत्तर दूं? देखिए देखिए मुझे लगता है कि तीन सवाल पूछे गए थे खड़गे जी से और उसको किस तरह से मिक्स किया गया, उन्होंने तीनों का अलग अलग उत्तर दिया है।
नहीं, नहीं
और बीजेपी जिस तरह की हमेशा से IT sector में, अरे भाई बिल्कुल सुनिए मेरी बात, तीन सवाल उस पत्रकार ने पूछे थे और अलग अलग थे, तीनों के जवाब दिए गए।
दीपक जी, आपने देखा है वो, प्लीज फैक्ट रखिए।
आप उसको, अरे भाई सुनिए ना प्लीज यार, प्लीज सुनिए मेरी बात। आप लोग खिचड़ी बनाना बहुत अच्छी तरह से जानते हैं।
दीपक जी, आप मेरे संरक्षण में आइए, मैंने फैक्चुअली करेक्ट चीज दिखाई है, मोदी जी ने भी इसका जिक्र किया है, आपसे मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं।
अब बात आती है महिला अत्याचार की, बहुत उठा रहे हैं आप। उसके बाद अरे भाई सुनिए ना भाई, सुनिए भाई जरा, आप लोग आप लोग काट छांट करके जो करते हैं ना, हाँ, अब महिला अत्याचार में सबसे ज्यादा कौन सा राज्य है जिसने तीन महीने में रेप हुए हैं, तो वो
उनकी बात सुन लीजिए शहजाद जी।
तरीका है भाई, झूठ बोल के निकल जाओ।
राजस्थान है। और उसके बाद अगर कोई दूसरा नंबर पे यूपी की बात करें तो टोटल महिलाओं पर अत्याचार में राजस्थान नंबर एक, उत्तर प्रदेश नंबर एक पर हो गया है, लेकिन उस पर नहीं बोलेंगे।
बात आ गई सच, बात आ गई सच।
बहुत हुआ महिलाओं पर अत्याचार, अब की बार उनकी सरकार। एससी और एसटी पर जो अत्याचार हैं वो 48.7 परसेंट बढ़े हैं दोनों पर पिछले 10 साल में। 2013 के आंकड़े उठा लीजिए और 21-22 के आंकड़े उठा लीजिए। लेकिन दुर्भाग्य है कि किस तरह से मुख्य मुद्दों से उसको डाइवर्ट किया जाए। मैं तो पूछ रहा हूं, बृजभूषण शरण सिंह जी भी मोदी जी का परिवार ही है क्या? मोदी जी एक व्यक्ति को परिवार ना मान के बाकी सबको परिवार मानने को तैयार है।
आज एक आम चर्चा थी कि मोदी जी की माता जी का देहांत हुआ, क्या उनकी पत्नी जो हैं क्या उस देहांत में आई थी? क्या सिक्योरिटी वालों ने रोका था? क्या डर है उस महिला से मोदी जी को? मैं व्यक्तिगत जाना नहीं चाहता हूं, लेकिन जब मोदी जी झूठ बोलते हैं कि मेरा निजी परिवार नहीं है तो फिर दुख होता है।
ठीक है, चलिए हम व्यक्तिगत ना हो तो बेहतर है। मैं व्यक्तिगत, एक मिनट,
भाई आप, आप ये बताइए क्या आपकी नहीं नहीं नहीं।
ठीक है।
Zee News.